नमश्कार प्रवास अक्षिन विस्टनेटर को आप सभी का स्वागत है श्री राम जन भूमी तीर्थ छेत्र ट्रस्ट के महासरचीव चंपतराय ने बताया है कि राम के बाल सरूप की प्राण प्रतिस्था की जाएगी उन्होंने कहा है कि यह प्रतिमा डेड़ सो से दो सो कि लोग की होगी उन्होंने कहा कि समारों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी आरसेस प्रमुक मोहन भागवत यूपी के सीएम योगी आयतनाथ समेत कई हस्तियां भांग लेंगी चंपतराय ने कहा प्राण प्रतिस्था दुपहर 12 बच के 20 मिनट पर प्रारम होगी और एक प्रधानमंत्री और डॉक्टर मोहन भागवत और मुख्यमंत्री अपने मनोभाव प्रकट करेंगे चंपतराय ने बताया है कि 22 जनवरी को मृक्षिरा नक्षत्र है उस दिन दुपहर 12 बच के 20 मिनट पर प्राण प्रतिस्था शुरू होगी यह मुहुर्थ गनेश्वर श करेंश्य प्रतिस्था के लिए निउन्तम आवश्यक पूजा होगी उन्हों ने कहां कि जिस प्रतिमा की प्राण प्रतिस्था तहोंनी है वह पद्तर की है उन्होंना कहा कि करिब सभी प्रकार की तैयारिया पूर्ण हो गोई 22 जन्वरी पाउश शुक्ल द्वादशी भारती ये कालगर्णा में कूर्म द्वादशी है आभिजित मुहूर्थ रहे मिर्क शिरा नक्षत रहे प्राण प्रतिष्था दोपहर बारा बचकर बीस मिनट पर प्रारंब होगी प्राण प्रतिष्था की का ये मुहूर्थ शद्धे गणेश्वर शास्त्री द्राविड वारणसी इनोंने निर्धारित किया है काशी आयुध्या के अनेक लोग उनको जानते हैं और उनके प्रतिष्था से नमन करते हैं करमकांड की संपूर्ण विधी वारणसी के लक्षमी कांत दीक्षिजी ये दुनों अपने अपने विशे के मूर्धन्य लोग हैं प्राण प्रतिष्था की पूजन विधी कल सोला जन्वरी से प्रारंब हो जाएगी पूजन विधी के लगबक सभी कार 21 जन्वरी तक चलेगे 22 जन्वरी को प्राण प्रतिष्था के लिए जो नियुनतम आवर्शक पूजन विधी है वो होगी जिस प्रतिष्था की प्राण प्रिष्था होनी है वो आप सब जनते हैं पत्थर की है हमारे अनुवान से 150 किलो से 200 किलो के बीच में उसका वजन होगा खड़ी प्रतिमा पाँच वर्ष का बालक का स्वरूप 18 जन्वरी को प्रतिमा गर्भ ग्रह में अपने आसन पर खड़ी कर दी जाएगी जिस प्रतिमा की प्राण प्रतिष्था होती है उसको अनेक प्रकार से निवास कराया जाता है जल में निवास अन्न में निवास फल में निवास औशधी में निवास घी में निवास गृत ऐसे अनेक प्रकार के निवास कराये जाते हैं इसको पूजा पद्धती की भाशा में अधिवास कहते हैं सामान्य रुप से बड़ी कठिन सवाद में इसको करने सकते इतने दिन तो प्रचलन है जलवास अन्नवास और शय्यावास शय्या का अरताब समझते हैं शय्यावास ये सभी अन्नवास जलवास अन्नवास शय्यावास लेकिन बहुत कठोर कर्मी कोई हो आज इस कल्यूग में तो शय्याद कटी नहीं होगा तो घृतवास अउशधी वास फलवास सुगंधवास ये तमाम प्रकार की बाते हैं सभी विद्वानों ने कहा आज के समय के अनुसार व्यभार करना चाहिए करेंगे गर्वग्रह में गरिमा माय उपस्थुती जिनके सम्मुक सब काम होगा वो भारत के माननी प्रधानवंत्री जी राष्ट्री ये सोयुशक संग के सरसंग चालग जी उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री महोदे शिजी राम जन्नम्हुमी तीर्तक्षेत्र के अध्यक्ष पुझ्यमहंत नर्तकपाल दासजी महाराज उत्तरप्रदेश की रज्यपाल महोदेया सभी टरस्थीज लगबग एक सो पचास से भी अधिक परंपराओं के संत धर्माचारिया आदिवासी, गिरिवासी, समुद्र ततवासी, दीपवासी, जनजाती परंपराओं के संत महात्मा भारत में जितने प्रकार की विधाये हैं खेल, वज्यानिक, सैनिक, प्रशाशन, पुलिस, राजदूत, न्यायपालिका, लेखक, साहित्तकार, कलाकार, चित्रकार, मूर्थिकार मैं अगर यह कहूँ, आप जिस विध्या को विजी सोच सकते हैं उसके स्रिष्ठजन आमंत्रित किये गए हैं और मैं ऐसा मानता हूँ, सब लोग आएंगे पदमशिरी, प्राप्त, रामजनम भूमी के लिए ही जिनके जीवन का उत्सर हुआ उनके परिवारों के आज कुछ जीवित मंदिर को निर्मान करने वाले दो लोग है लारसन टुबरो आप जानते हैं प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कंसल्टिन्ट लारसन टुबरो के समकक्ष टाटा टाटा कंसल्टिंग इंजिनियर्स टी-सी-ई लेकिन इनके साथ एक बहुत बड़ी टोली है जिसको आप वेंडर, सब कॉन्ट्रेक्टर, कोई नाम दे सकते हैं इनका सेलेक्षन लारसन टुबरो आप टाटा ने मिलकर किया है हर एक ने छोटे-छोटे-छोटे काम अपने जिम्में लिए सब का कॉर्डिनेशन, सुपर्वीजन, लारसन टुबरो आप टाटा ने किया ऐसे सब के रिप्रेजेंटेटिव इंजिनियर्स, सुपर्वाइजर्स ये भी एक बड़ी संख्या में साक्षी बनेंगे मैं मानता हूँ ये संख्या लगवक पास्षो रहेगी इंजिनियरिंग गुरुप इसका नाम दिया जा सकता है इंजिनियरिंग गुरुप सादू संतों में सारा भारत सभी भाषा भाषी शैव परंपरा वाष्णाव परंपरा शाक्त शक्ति के उपासन गणपती के उपासना करने वाले सिख्ध बाउद्ध जैन छे दर्शन है सभी दर्शन कबीर पंथी वालमी की आसाम से शंकर देव की परंपरा स्कौन रामकृष्ण मिशन चिन्वे मिशन भारत स्यवाष्ट्रम संग गायत्री परिवार उडिसा का महिमा समाज पंजाब के अकाली, निरंकारी, नामधारी, राधास्वामी और स्वामी नरण स्वामी नरण का मतलब गुजरात जिनके प्रवर्तक छपिया में पैदा हुए महरत्र का बारकरी करनाटर का वीर शैव लिंगायत सभी लोग उपस्थित रहेंगे प्रार्ण प्रतिष्था शाइद दोपहर के एक बज़े तक पूरी हो जाएगी बारा बचकर बीस मिनट से प्रारंब होकर एक बज़े तक पूरी हो जाएगी ये प्लैनिंग की जा रही है फिर सभी महानुभाव विशिष्ट जन माननी प्रधान मंत्री जी टॉक्टर मुहन्दा भागवत मुख्य मंत्री महोदे अपने मनो भाव प्रकट करेंगे मनो भाव भाषण सब्द अच्छा रही है मनो भाव ये बड़ा ही विशेश आयोजन है निर्तकपालनाजी महराज अपना आशिरवाद देंगे इस कारे में संभवता 63 से 75 मिनट कर समय लग सकता है मांसरोवर अमरनाथ गंगोत्री हरिद्वार प्रयागराज का संगम्तट नर्मदा गोदावरी नाशिक गोकर्ण करन टक्का तो वह समुद रहें अनेक स्थानों का जल आया है तमाम लोग स्था पूरवक अपने अपने स्थानों का जल और रज यहां ला रहें सामान ने परंपरा है हमारे आपके सब के घर की कन्या पक्ष के लोग वर पक्ष को विवाह के बाद भेट देते है अभी तो बालग है पाट साल का लेकिन परंपरा तो परंपरा ही ठहरी तो नेपाल का दक्षनी नेपाल का जनकपूर वीरपूर वीरगंज यह मिधला से जुड़ा हुआ छेत्र एक हजार टोकरों में भार भार मतलब भेट लेकर आया अन है फल है वस्त्र है मेवे है सोना चांदी भी है उसके बाद सीता मड़ी के छेत्र के लोग आए वो भी मिध्रा है जहां माता जनकी जी का जन्म हुआ वहां एक पवित्र स्थान है वहां से लोग आए राम जी की ननियाल मानी जाती है ये 36 गड़ वहां से लोग भार लेकर आये हैं और ये करम निरंतर जर रहा है ये समाच के उमंगर उत्साहा आप सब के ध्यान में आ रहा होगा एक साधू बैल गाड़ी ओपर घी लेकर आए अपनी गोशाला का जोदपुर से ये निरंतर कुछ न कुछ हो रहा है 20 जन्वरी 21 जन्वरी को विचार चल रहा है दर्शन बंद रहेंगे भगवान का दर्शन, पूजन, आर्ती, भोग, शयन और जागरन पुजारी कराएंगे और अंदर जितने लोग रहते हैं वो उसमें उपस्थित रहेंगे समाज आज जो 30,000 तक 25 से 30,000 दर्शक, गर्ण, शद्धालू, पथी दिन आते हैं वो 20 और 21 को हम बंद करने का विचार कर रहे हैं ताकि अंदर की व्यास्थाओं में हमें सरलता हो सके आठ हजार तक कुर्शियां अंदर हम लगाएंगे सारा समाज 22 जन्वरी को क्या करेगा इसको मैंने अनेक बार निविदन किया है एक निविदन किया मानने प्रधानवंत्री जी ने अन्यसब ने स्वयम मैंने भी यथा संभव कहा अपने अपने मंदिरों में सफाई आठ पंदर तारीक है तो अभी एक सप्ता बाकी है अपने अपने मंदिरों में सोचता मंदिर छोटा और बड़ा दोनों ही देवता के घर है सब में भजन, पूजन, कीर्टन टेलिविजन या एलिडी स्क्रीन लगा कर प्राणपितिष्था के अयोध्या आयोजन को अपने मंदिर के पासपड़ोस के समाज को दिखाना प्राणपितिष्था के बश्चा शंक बजाओ शंक दोनी है शंक दोनी करो प्रशाद वित्रण प्रशाद क्या बटा इस से अधिक महत पूर्ण है अधिक से अधिक लोगों को प्रशाद जाए हमारे आयोजन मंदर के इंदृत होने चाहिए सायंकाल आयोध्या में सूर्यास्त पांच बच कर 47 मिनट पर संभवत हो जाएगा तो छे बज़े के प्रश्चाद अपने घर का जो सबसे बाहरी दरवाजा है वहाँ पर दिपक पांच दिपक अपने प्रभू की प्रसनता के लिए अपने हर्दय की संतुष्टी और आनंद को प्रकट करने के लिए जलाओ उच्छलकूत इससे ज़्यादा महत्पूर दीप जलना राम संपूर्ण भारत के सब राम जी के ये सदृष्ट संसार के सामने जाए जब सभी प्रवेश करने लगेंगे हमने भारत वर्ष में जितने प्रकार के वाद्य यंत्र हैं भारती ये परंपरा भारती ये परंपरा ऐसे गायन नहीं वादन उत्तर प्रदेश का पखावज वाशूरी धोलकूं में कादस तो दिये जाएंगे सब्कों करनाटक का वीणा महरेट्र का सुंदरी पंजाब का अलगोजा उडिशा का मर्दल मध्यप्रदेश का संतूर मनिपूर का पुंग असम का नगाडा और काली 36 गण का तंबूरा बिहार में भी पखावज है दिल्ली की शहनाई राजस्थान का रावन हत्था बंगाल का शिरिखोल सरोद आंद्र का घटम, जारखंड का सितार, गुजरात का संतार, तामिल नाडू का नागस्वर, म्रदंग और उत्रखंड का हुड़का ऐसे वाद्धियंत्रों का वादन करने वाले अच्छे से अच्छे वादकों का चैन किया गया है और ये बहुत ही स्वीट, साफ्ट स्वर्वे वादन करेंगे ये वादन ऐसे समय में चलेगा जब प्राण्पनिष्था का मंत्रों चार और देश के नित्रतु का उत्मोधन नहीं हो रहा होगा बड़ी महत्तु की बात है ऐसे स्व्रेश्थ लोग यहां स्वयम प्रिणना से आ रहे नाम का चैन किया गया है निवेदन किया गया है उन्हें स्वेच्छा से स्विकर कर दिया इसका भी और आप समझते हैं वादक कलाकार जबाते हैं तो कुछ उनकी भेट होती है यह सुख एच्छिक है सारे परिशर की सज्जा की जाएगी रात्री को आप लोग देख सकेंगे प्राप्रिक्ट्रा पूरी हो जाने के बाद अथ्वा दो बचकर तीस मिनट धाई बजे के पस्चात कोई दोचार पार्टमिंट का अंतर आएगा अंदर परिशर में बैठे हुए संत महपुरुष आमंत्रित सज्जन रुन्द दर्शन करने के लिए मंदर में प्रवेश करेंगे प्रते काल दस साड़े दस वजे सबको प्रवेश करना होगा मारणी प्रधानमंत्र जी आने के बहुत पहले और वापस जाने में हो शकता है शाम को पांच बच जाए दर्शनादी करने में कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको छे भी बच सकते साथ भी बच सकते इतनी लंबी अवदी तक अंदर बैठना तो जलपान और भोजन जलपान शब्दी की बचाए अलपाहार अलपाहार भोजन ये दो व्योस्थाएं दोनों रहेंगे पानी लगुशंकादी के लिए यूरिनल के प्रेसेज जूता कहां रखेंगे इस सब का विचार और व्योस्था की जा रही है अंदर से बाहर आना बाहर से अंदर जाना अंदर ही उन्हें कुछ पौश्टिक किसी को कोई शरीर की अवस्था न हो जाए इसका विचार करते वे इस सब योजन बनाई गई है ऐसा लगता है कि केवल 22 तारिक को ही 25 से भी अधिक चार्टर्ड प्लेन आने वाले हैं कि संभावता अठारा उन्नीच बीच इकिस का भी विचार कर लें तो शायद अपने विशेश यान या हेलिकॉप्टर से आने वालों कि संक्यास्था हो सकती है महर्शी वालमी की हवाई पट्टी हवयद्डे के अधिकारियों से निवेदन किये गए हैं और वो इस सम्मन्द में अच्छी से अच्छी सुगधा देने के लिए प्रत्रशील है अभी नया नया हवाज़ता चला है इस कठनाई को भी सारा देश जरूर समझेगा 26 तारीक से विश्व हिंदो परशयद राट्रिय सेंसक संगा इनके कारकरताओं की तिथिया निर्धारित की गई है संगा परिवार विचार परिवार और ये कारकरता उनी तिथियों के अनुसार आएंगे सामान नितिया प्रति दिन साड़े चार हजार से पाच हजार तक एक दिन रुकेंगे वापस जाने का निवेदन किया जाएगा ये योजना फर्वरी के अंतर तक ही चलेगी हो सकता है 23 या 24 फर्वरी तक ये सब पूरा हो जाएगा जिन लोगों को निमंत्रित किया गया है उनको ठहरने के लिए कार सेवक पुरम मरी रामदास जी की छावनी का प्राकृतिक चिकिस्सा केंडर और मनी परवत के बगल हमने उसको नाम दिया है तीर्थ छेत्र पुरम पुरमन नगर वहां पर की गई है कुछ आश्रमों में घरमशालाओं में व्यत्पिकत होमिस्टे होटल वहां भी कमरे लिए गए अच्छी से अच्छी सुविधा दी जा सके इसका प्रयास चल रहा है हंग कॉंग की एक पीम आ रही है अमेरिका से भी एक टोली आ रही है लेकिन हमने दुनिया के पचास देशों से एक-एक व्यक्ति का चैन करने का निवेदन किया था वो आया है एक देश एक रिप्रजेंटिटिव संस्था का संगठन का ऐसे पचास देशों के तरेपल लोग ये भी आ रहे हैं अब पचास देश कौन-कौन से होंगे इसमें अफ्रीका भी होगा और अब खाड़ी के देश भी होचेंगे सब होगा पचास प्रियास रहेगा जो व्यक्ति जिस दिन आ गया उसी दिन वो दर्शन करके घर वापस जा सके रात्री को रहने का दबाव रात्री की शीत के कष्ट उन कष्टों से दर्शन आर्थी को बचाने के लिए सोच रहे हैं परिस्थति के रुसार दर्शन का समय रात्री में बढ़ाते रहेंगे अधिक से अधिक लोगों को उसी दिन दर्शन हो जाए 22 जन्वरी को सभी ग्रहस्तों के संतों के दर्शन के प्रश्चात हम ये भी सोच रहे हैं कि आप सब को भी 22 जन्वरी का अंदर का दर्शन दिखाये जाए अपने कैमरों के सब अभी विचारा भी नए इसमें मंदर के अन्य कामों में कितनी बाधा पड़ेगी वहां की अन्य समस्चावाएं तो ज़्यादा खड़ी नहीं होंगी निर्मान कारी की कठनाईयों को सब को अन्यों करना चाहिए जैसा मंदर बना है वो शायद संसार का तो नहीं भारत वर्ष का भी नहीं सो-दूसों साल में और उत्तर भारत में इतना बड़ा स्टॉन स्ट्रक्छर चर्चर मैं कोई अधेता भी नहीं हूं मैं चार बना जीज़ों का कंपरिजन भी नहीं करता हूं लेकिन अगर आप शुछ कर करना बता सकें कि 100-200 साल में इतना बड़ा स्टोन इस्ट्रक्चर कहीं बना है तो मैं जरूर उसके बारे में जानना चाहूंगा शायद 22 जन्री का एक आर्टम प्राहपतिस्था ये आईजनिक ऐसाईजन है जो कभी हिंदुस्तान के सौतंत्र भारत में नहीं हुआ होगा जिसमें नामों का चैन करके संतों को और समाज को आमंत्रित किया गया है कोई विद्या छुटी नहीं ऐसे सीर्ष पुरुष एक साथ एकत्रित है ये अपने में एक दुरलभ बात है नभू तो इतना तो कही सकते हैं भविशी के बारे मालूम नहीं नभू तो पहले कभी हुआ होगा शायद नहीं इसमें महत्त की बात है 20 और 21 जनवरी को आज जिनकी सेवा पूजा दर्शन करते हैं वो दर्शन सर्व सामाने नागरिकों के लिए भक्तों के लिए बंद कर दिये जाए ये बहुत गंभीरता से चिंतन में है अंदर निर्माण कारिये 22 जनवरी की व्यवस्थाओं के सुचारू संचालन करियानन के लिए इसका विचार चल रहा है मैं कोई बात इसी से जुड़ी हो तो पूछिए 22 तारीक के बाद 23 तारीक की सविरे से सबके दर्शन है सबके मतलब 135 करोड समाज के जो अयुद्या आ जाएंगे हमारी कोशिश है जो जिस दिन आ जाए उसी दिन दर्शन करके रात को वापस जाने का प्लैन करे रात की सर्दी के कठनाईयों से वो रक्षा कर ले अपने ये एक सवाल का सब उत्तर मैंने माननी प्रधानमंत्री जी और सरसंवितालक जी की गरिमा में उपस्थती शब्द का प्रयोग किया है इसी का प्रयोग आपको करना चाहिए यग्यशाला परिसर के अंदर ही बनी है और मंदिर के प्रवेश द्वार के इशान कोण पर बनी है नौर्थ इस्ट कर्णर उसी यग्यशाला में एक कुंड बने है नौ कुंड है जो कुछ होगा परिसर के अंदर यग्यशाला में होगा लगबग 120 वेदिक भारत के भिनवेन राज्यों से चैन करके बुलाए गए है एक नियंटर रह सके एक सूत्रता बनी रहे इसके लिए ये सारा काम गड़ेश और शास्त्री जी और लक्षमी कांदीक्ष जी इनके मार्ग दर्शन बोला आने इनके बाहर कोई दूसरा इसमें नहीं है आपने शाथ सुना नहीं भईया मैंने चार सो पांट सो लोग बताया जो पहले दिनी अजमान होगा वो ये बाइस तारीक तक रहना होगा उसको इसलिए अब देख रहे हैं कौन इतना कष्ट सह सकता है हाँ सब कुछ तरह है नहीं अभी नहीं प्राण प्रतिस्था को लेकर कई सवाल भी उत रहे हैं उत्तर नहीं देना मैं प्रणाम करता हूं कर दा हमारे एक ट्रस्ती है शंकरचार जी जिनकी तीन पिलियों कि परंपराई जहांतोलम से जुड़ी रही है वासु देवानजी महाराज, उनके गुरु विश्णु देवानजी महाराज, उनके गुरु शांतनान जी महाराज, पहले दिन से प्रत्यत लड़ाई जगडे में, वो कभी पीछे नहीं अटे। मैंने कहा ना बताएंगे, पता ही लिग जाएगा, बतार नहीं बढ़ेगा। अरुण योगी राज, मैसूर निवासी, अनेक फीडियों से जिसके परिवार में मूर्ती निर्मान का कारी चलता है। मेरी जानकारी के नुसार, केदार नात में शंकरचार जी की प्रतिमा उसी नौजवान ने बनाई है। बहुत कम उमर का है, चालिस पे तालिस सी जाता ने लगता मुझको। अत्यांत विरम्र हस्मुक। दिल्ली में इंडिया गेट के नीचे छत्री की नीचे शथ सुवाच्चन बोस्की स्थापना हुए। वो प्रतिमा भी उसी योगिराद में बनाई है, अरून योगिराद। और जिस तरह से उसने यहां जीवन जिया है। शायद आप सोच नहीं सकते हैं उसने 15-15 दिन 20 दिन फोन अपने पास में रखा, अपने बच्चों से बात नहीं की। इतना इकाग्र होकर किया है। उसकी मूर्ति का चेहन किया गया है। और सभी लोगों ने उसकी मूर्ति की प्रसंसा की। सभी का अर्थ है। उपस्थित कम से कम ग्यारा ट्रस्थियों ने। यह तो देखने से जो जिस बात से प्रभावित हो जाए। यह भी सम्मान होगा। सम्मान होगा यह कोई बात बताने की है कि अब फीचर में हम क्या करेंगे। जब करते जाएंगे तो बताते रहेंगे। बहुत तरेके हैं थोड़ी। और यह अयोध्या रामानंद परंपरा की है। यहां दो परंपरा हैं रामानुच और रामानंद। नर्टकोपालदाश जी कनक भवन यह रामानंद परंपरा है। सुग्रीव किला, विद्याभासकरजी, और रामलला मंदर, रागवाचारजी महाराट, शिरिधराचारजी महाराट, यह रामानंद परंपरा है। और यह मंदर रामानंद परंपरा का है। इससे सारे अर्थ निकालो। भगवान की वर्तमान प्रतिमाएं जिनकी उपासना, पूजा, सेवा सत्तर साल से चल रही है। 1950 से। यह भी मूल मंदर में, मूल गरबगरह में ही उपस्थित रहेंगी। तो जैसे और पूजा वैसी सब की पूजा। अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। झाल झाल